हेलो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम fm radio transmitter बनाना सीखेंगे। इसे आप एक छोटा रेडियो स्टेशन भी कह सकते हो। दोस्तों, इसे ऑन करने के बाद इस ट्रांसमीटर से 200 गज के एरिया में जो भी रेडियो चल रही होगी आप उसी पर अपनी आवाज़ सुन सकते हो। और दोस्तों, इसे बनाना भी बहुत आसान है। अगर आप एक इलेक्ट्रिशियन भी नहीं हैं तो भी आप इसे घर पर ही बहुत आसानी से बना सकते हो। तो चलिए फ्रेंड्स, शुरू करते हैं आज का ये वीडियो। इसे बनाने के लिए मैंने यहाँ पर ये छोटा सा पीसीबी बोर्ड का टुकड़ा ले लिया है और कुछ कंपोनेंट्स। ये सबसे पहले जो आप देख रहे हो, यहाँ पर ये मैंने माइक लिया है और उसके बाद मैंने अड़सठ पी एफ लिया है और ये सैंतालीस पी एफ लिया है और यहाँ पर ये मैंने एक सौ दो पी एफ लिया है। और अब इसके बाद यहाँ पर एक रेजिस्टेंस ली है चार पॉइंट सात किलो ओम की और एक रेजिस्टेंस तीन सौ तीस ओम की ली है और यहाँ पर ये एक ट्रांजिस्टर बी सी पाँच सौ अड़तालीस ले लिया है और उसके बाद यहाँ पर ये कॉयल ले ली है। इस कॉयल को हमें हाथ से ही तैयार करना होता है, मैं आपको बता देता हूँ। ये इस प्रकार एक पेंचकस की डंडी पर हमें बीस गेज की वायर के छः से सात टर्न तक देने होंगे। जैसा कि आप यहाँ पर देख रहे हो, हमें कुछ इसी प्रकार एक कॉयल तैयार कर लेनी होगी। ये कॉयल बनकर तैयार हो गई है। ये इसी प्रकार हमें ये कॉयल हाथ से ही बनानी होती है। और ध्यान रहे दोस्तों, हमें इसमें केवल छः से सात टर्न तक ही देने होते हैं। ये इस प्रकार मैंने एक कॉयल बनाकर यहाँ पर तैयार कर ली है। और अब इसके बाद हम एक एक करके सभी कंपोनेंट्स इस पीसीबी बोर्ड के टुकड़े पर लगाएंगे। बस दोस्तों, आपको लास्ट तक वीडियो को ध्यान से देखते रहना होगा, तभी आप इसको बना पाएंगे। सबसे पहले मैंने यहाँ पर ये ट्रांजिस्टर बी सी पाँच सौ अड़तालीस इस पीसीबी बोर्ड के टुकड़े पर इस प्रकार यहाँ पर लगा दिया है, जैसे कि आप यहाँ पर देख रहे हो। हमें इसी प्रकार ये ट्रांजिस्टर यहाँ पर लगा लेना होगा और इसके पिन मैंने कुछ इस प्रकार लगाए हैं। यहाँ पर जो आप देख रहे हो, ये ट्रांजिस्टर का एमीटर वाला पिन है और ये बेस वाला पिन और ये कलेक्टर वाला पिन हो गया। और इस सर्किट को सप्लाई देने के लिए मैंने यहाँ पर ये एक माइनस लाइन बना ली है इस साइड में, और यहाँ पर हमने ये प्लस लाइन बना ली है। हमें कुछ इसी प्रकार ये ट्रांजिस्टर यहाँ पर लगाकर तैयार कर लेना होगा, जैसे कि आप यहाँ पर देख रहे हो। और अब इसके बाद मैंने यहाँ पर ये एक रेजिस्टेंस ले ली है चार पॉइंट सात किलो ओम की। ये रेजिस्टेंस मैंने यहाँ पर लगा दी है और इसका एक पिन ट्रांजिस्टर के बेस वाले पिन से जोड़ दिया है और दूसरा पिन प्लस लाइन से जोड़ दिया है। और अब इसके बाद मैंने यहाँ पर एक रेजिस्टेंस और ले ली है तीन सौ तीस ओम की और ये रेजिस्टेंस मैंने यहाँ पर लगा दी है और इसका एक पिन ट्रांजिस्टर के कलेक्टर वाले पिन से जोड़ दिया है और दूसरा पिन माइनस लाइन से जोड़ दिया है।
और दोस्तों अब इसके बाद मैंने यहाँ पर सैंतालीस पी एफ ले लिया है और ये सैंतालीस पी एफ मैंने कुछ इस प्रकार पीसीबी बोर्ड में यहाँ पर लगा दिया है और इसका एक पिन मैंने ट्रांजिस्टर के कलेक्टर वाले पिन से लगाया है और दूसरा पिन ट्रांजिस्टर के एमीटर वाले पिन से लगा दिया है। हमें इसी प्रकार ये पी एफ यहाँ पर लगा लेना होगा। और अब इसके बाद मैंने यहाँ पर ये सिक्सटी एट पी एफ ले लिया है और अब इस पी एफ को हम पीसीबी बोर्ड में लगाएंगे। ये अड़सठ पी एफ मैंने कुछ इस प्रकार पीसीबी बोर्ड में यहाँ पर लगा दिया है, जैसा कि आप देख रहे हो। और इसका एक पिन मैंने ट्रांजिस्टर के कलेक्टर वाले पिन से लगाया है और दूसरा पिन प्लस लाइन से लगा दिया है। ये इस प्रकार यहाँ पर जैसा कि आप देख रहे हो, ये प्लस लाइन से लगा दिया है। और अब इसके बाद मैंने यहाँ पर ये एक सौ दो पी एफ ले लिया है और ये पी एफ मैंने कुछ इस प्रकार यहाँ पर लगा दिया है और इसका एक पिन मैंने ट्रांजिस्टर के बेस वाले पिन से जोड़ा है और दूसरा पिन माइनस लाइन से जोड़ दिया है। इस साइड में देखिए, एक पिन मैंने बेस वाले पिन से जोड़ा है और दूसरा माइनस वाली लाइन से जोड़ दिया है। और अब इसके बाद मैंने यहाँ पर ये एक माइक ले लिया है। इसके दो पिन होती है। ये जो आप ग्रीन वाली पिन देख रहे हो, ये माइनस वाली पिन होती है और ये प्लस वाली पिन होती है। ये माइक कंडेंसर मैंने कुछ इस प्रकार पीसीबी बोर्ड पर यहाँ लगा दिया है और इसका जो माइनस वाला पॉइंट है मैंने माइनस लाइन से जोड़ दिया है और इसका प्लस वाला पिन जो है वो ट्रांजिस्टर के बेस वाले पिन से जोड़ दिया है। ये हमें कुछ इसी प्रकार ये माइक यहाँ पर लगा लेना होगा। और अब इसके बाद मैंने यहाँ पर ये कॉइल ले ली है। इस कॉइल को बनाने का तरीका आप पहले ही इस वीडियो में देख चुके हो। और ये कॉइल मैंने यहाँ पर इस प्रकार लगा दी है और जो इसका एक सिरा है मैंने वो प्लस लाइन से जोड़ दिया है ये यहाँ पर इस प्रकार, और दूसरा सिरा ट्रांजिस्टर के कलेक्टर वाले पिन से जोड़ दिया है। हमें कुछ इसी प्रकार ये कॉइल यहाँ पर लगा लेनी होगी और इसी के साथ ये सर्किट बनकर तैयार हो चुका है। और अब हम इसे चेक करके देखेंगे, लेकिन चेक करने से पहले हमें इसमें एक एंटीना लगाना होगा और एंटीना के लिए हमें डेढ़ से दो फुट लंबी वायर लेनी होती है, लेकिन यहाँ पर मैं आपको छोटी ही वायर जोड़कर दिखाऊंगा। ये इस प्रकार मैंने यहाँ पर ये छः से सात इंच का एक वायर का टुकड़ा ले लिया है और ये एंटीना के लिए हमें इसके कलेक्टर वाले पिन से ये वायर जोड़नी होती है। जो ट्रांजिस्टर है बी सी पाँच सौ अड़तालीस, उसके कलेक्टर पर हमें ये वायर जोड़नी होती है। ये इसका एंटीना हो गया जो सिग्नल को हवा में ट्रांसमिट करेगा। ये fmtransmitter होता है जो रेडियो के एफएम वाले बैंड पर ही काम करेगा ये इस प्रकार। और इसे चेक करने के लिए हमें यहाँ पर एक नौ वोल्ट की बैटरी लेनी होगी, क्योंकि ये नौ वोल्ट की सप्लाई से चलने वाला सर्किट है। ये इस प्रकार मैंने यहाँ पर ये नौ वोल्ट की बैटरी ले ली है और इसी के साथ मैंने यहाँ पर ये बैटरी का कनेक्टर भी ले लिया है। ये हमें ये कनेक्टर इस बैटरी से इस प्रकार लगा लेना होगा और अब हम सर्किट को प्लस और माइनस सप्लाई देंगे।
ये इस प्रकार हमें ये प्लस वाली जो वायर है हमें प्लस वाली लाइन से जोड़ देनी होगी इस प्रकार, और जो दूसरी माइनस वाली वायर है हम उसको माइनस लाइन से जोड़ देंगे। हमें कुछ इसी प्रकार 9 वोल्ट की बैटरी से इसे प्लस और माइनस सप्लाई देनी होगी। और अब इसे चेक करने के लिए हमें यहाँ पर एक रेडियो लेनी होगी। दोस्तों मैंने यहाँ पर ये रेडियो ले ली है और इसको मैंने एफएम बैंड पर सेट कर रखा है और अब हम इसी से उस सर्किट को चेक करके देखेंगे। और इसके लिए मैंने यहाँ पर वो सर्किट ले लिया है जो मैंने बनाया था, ये इस प्रकार। और अब हम इसे 9 वोल्ट की बैटरी से जोड़कर इसको चेक करेंगे। जैसे कि मैंने बताया था हम इसको 9 वोल्ट की बैटरी से सप्लाई देंगे, लेकिन सप्लाई देने से पहले मैं यहाँ पर रेडियो को ऑन कर देता हूँ, ये इस प्रकार।
और इसके सर्किट डायग्राम का लिंक मैं आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहां से क्लिक करके इसका सर्किट डायग्राम देख सकते हो।
हमें इसको यहाँ से घुमाकर इसको सही ट्यून कर लेना होगा। ये इस प्रकार मैंने इसको सही ट्यून कर दिया है, जैसे कि आप देख रहे हो। ये इसको इस प्रकार हम सही ट्यून कर लेंगे। यहाँ पर मैंने इसको इस प्रकार ट्यून कर लिया है। यहाँ पर और कोई दूसरा रेडियो स्टेशन नहीं है। इस प्रकार हमें यहाँ पर ये ट्यून कर लेना होगा। और अब हम किसी भी चीज़ से इसके माइक पर आवाज़ करेंगे। ये इस प्रकार ये आवाज़ आपको रेडियो में सुन रही है। इस प्रकार दोस्तों आप इस ट्रांसमीटर को स्वयं घर पर ही बहुत आसानी से तैयार कर सकते हो और ये केवल 20 रुपये में आसानी से बनकर तैयार हो जाएगा। और इसकी रेंज 150 से 200 मीटर तक बढ़ाने के लिए आपको इससे 1.5 से 2 फुट लंबी वायर का एंटीना जोड़ना होगा। और दोस्तों मैं आपको बता दूं कि आप इसको इस कॉइल से भी ट्यून कर सकते हो। अगर आपको स्टेशन बदलना है तो आप जो ये इस कॉइल के अंदर जो टर्न है उनकी दूरी को घटा बढ़ाकर यहाँ से स्टेशन चेंज कर सकते हो। और दोस्तों आप इस सर्किट को किसी भी रूम में रखकर उस रूम में हो रही किसी भी बातचीत को रेडियो पर बहुत ही आसानी से सुन सकते हो। इस प्रकार दोस्तों आप इस ट्रांसमीटर के द्वारा रेडियो पर बहुत ही साफ आवाज़ बहुत ही आसानी से सुन सकते हो। और यहाँ पर मैं आपको बता दूं दोस्तों, जो हमने ये इसमें 6 टर्न वाली कॉइल लगाई है, आप उस कॉइल के टर्न के बीच की दूरी को घटा बढ़ाकर कोई भी स्टेशन चेंज कर सकते हो। ये इस प्रकार दोस्तों आप यहाँ से कोई भी फ्रीक्वेंसी चेंज कर सकते हो। और दोस्तों अगर हमारा वीडियो पसंद आया हो तो उसे लाइक व शेयर ज़रूर करें और साथ ही हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब करें ताकि हमारी आने वाली हर नई वीडियो की सूचना आपको मिलती रहे। मैं आगे भी आपके लिए ऐसी ही यूजफुल वीडियो अपलोड करता रहूँगा।